हाथी और चुहा की कहानी एक राज्य में एक राजा का शासन था हर सप्ताह पूरी शानो शौकत से नगर में उसका जुलूस निकला करता था जहाँ प्रजा उसके दर्शन किया करती थी एक दिन एक ननहा चुहा उसी राजमार्ग के किनारे किनारे कहीं जा रहा था, जहां राजा का जुलूस निकलने वाला था वह चुहा था तो छोटा सा, मगर उसका घमंड बहुत बड़ा था और वह कुद को सर्वश्रिष्ट और महान समझता था कुछ देर बाद राजमार्ग से राजा का भव्य जुलूस निकला, जिसे देखने लोगों की भीड लगने लगी राजा अपने पूरे दलबल के साथ था, उसके सैनिक उसे घेरे हुए थे कई मंत्री और अनुचर उसके पीछे थे वह एक विशाल शाही हाथी पर सवार था हाथी शाही था इसलिए उसे भव्यता से सजाया गया था और उसकी शान भी देखते बनते थी जुलूस में हाथी के साथ एक शाही बिल्ली और एक कुट्ता भी थे राजा का जुलूस देखने को उम्दी भीड राजा के साथ साथ उसके शाही हाथी की भी प्रशंसा कर रहे थी यह सुनकर घमंडी चुहे को बहुत बुरा लगा वह हाथी को गौर से देखने लगा फिर सोचने लगा इसमें ऐसी क्या कास बात है जो मुझ में नहीं मैं भी उस जैसा ही हूँ मेरे पास भी दो आखें, दो कान, एक नाक और चार पैर हैं फिर उसकी इतनी प्रसंशा क्यों? उसके विशाल शरीर के कारण, लंबी सून्ड के कारण, छोटी छोटी आखों के कारण या जुर्रीदार चम्डी के कारण किस कारण? एक बार तुम लोग मुझे देख लो, उस हाथी को भूल जाओगे मैं हाथी से ज्यादा महान हूँ चुहा ये सब सोच ही रहा था कि शाही बिल्ली की नजर उस पर पढ़ गई और उसकी लाट टपक गई जुलुस छोड़ वह उसकी ओद लबकी फिर क्या था? चुहा अपनी सारी महानता भूल कर दुम दबा कर भागा भागते भागते वह हाथी के सामने आ गया आगे बढ़ते हाथी ने उस पिद्दी से चुहे को देखा तक नहीं और अपना विशाल पैर उठा लिया चुहा उसके पैर के नीचे कुचलने ही वाला था मगर किसी तरह उसने कुद को बचाया वहां से बचा तो खतरनाक कुट्ता सामने था जो उसे देखकर गुर्राया चुहा पूरी जान लगाकर वहां से भागा और राजमार्ग के किनारे स्थित एक छेद में घुस गया उसका सारा घमंड उतर चुका था उसे समझ आ चुका था कि वह इतना भी श्रिष्ट और महान नहीं सीख्त किसी से मात्र रूप रं की समानता हमें महान नहीं बनाती महान हमारे गुन और कार्य बनाते है